कैच हो आप सब, मेरा नाम सुनिल चौधरी, मुझे प्रेंच सर के नाम से भी जानते हैं I am the faculty of biology and I have been teaching for last 7 years आज मैं आपके सामने class 10th का एक छोटा सा topic, एक छोटा सा chapter, life processes इसके बारे मैं discuss करना आया हूँ, life processes की बात करें, तो सबसे पहले इसके definition को समझते इसकी definition तब समझ में आएगी जब आप मेरी कुछ बातों पर ध्यान दोगे तो इसको start करने के लिए मैं आपको सबसे पहले एक छोटा सा example जिसका नाम है amoeba सबी जानते हैं उसके बारे में, amoeba जो की unicellular organism है और बड़ा ही simple है, इस organism की अगर बात की जाए, तो ये organism अपनी life को जीने के लिए क्या करता है उसे time to time oxygen चाहिए, time to time carbon dioxide release भी होना चाहिए उसके अंदर से time to time उसे खाने के लिए भी चाहिए, एनकी food उसके साथ साथ वो उस food का use करके energy बनाएगा तो एक छोटा सा organism ये सारी चीज़े जो कर रहा है, अपनी life को maintain करने के लिए इसके लिए वो life process है, ये तो हो गया बड़ी simple example अब second example की side चले, तो हमारे पास है human being सभी जानते हो, human being भी कुछ ऐसे processes करता है जिसको survive रहने के लिए, जो उसे survive कर पाए आलाम से जैसे कि example के तोर पे, सबसे पहले मेरे पास है, that is respiration सभी जानते हो, oxygen लिया, inhale किया, nostril से, यानि कि नाके छेट से और धिरे-धिरे lungs के अंदर गया, alveoli, जो कि उसका basic part होता है वहाँ से पूरे blood में circulate करके, उसका use करके, फिर वापिस carbon dioxide निकालता है इस पूरे process को respiration कहता है, तो respiration human being का क्या हो गया, life processes महीं साथ में बात की जाए, मेरे पास second example है, that is excretion हमारी body जब बहुत सारी waste बनाती है, तो वो remove करने के लिए क्या करती है अपने waste को blood में डालती है, और blood के through, अगर आपने सुना है, kidney kidney उस waste को urine के form में निकाल देता है, that is excretion तो ऐसे करके, याई human being बहुत सारी चीजे, बहुत सारी चीजे, जो की life process के लिए जरूए हो, सारी चीजे करता है, तो इसलिए अब life process के definition पड़ता है life process के definition के अगर बात की जाए, तो it is just simple, जैसे की it is all basic functions which are performed by organism, all basic functions which are performed by organism, to maintain their life याई कि वो सारी चीजे, जो को organism को करनी पड़ेगी, अपनी life को maintain करने के लिए, that is life processes इसके साथ के अगर बात की जाओ, तो बहुत सारी चीजे हमें life process में पड़नी है, जैसे की सबसे पहला, nutrition इसको nutrition के बात करें, तो हमारे पास है respiration तीसरा अगर बात की जाते हैं, ट्रांस्पोडेशन चौत्ता बात की जाते है, किया जाए excretion तो ये सारी चीजे हमें पड़नी है इसमें, अलग-अलग step में